Hello everyone, I am Aditya Yadav and watching the social Indian. और आज की इस वीडियो में हम आपके सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल को हमने कमेंट बॉक्स चेक कर लिए, हमने Instagram के मैसेजेस चेक कर लिए, हमने फेसबुक के मैसेजेस चेक कर लिए, हमने व्हाट्सएप मैसेजेस चेक कर लिए। आपका जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल यही है कि सर रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब निकलेंगे, हमारा रजिस्ट्रेशन कब होगा, एग्ज़ाम कैसे होंगे, क्या सब कुछ इस बार ऑनलाइन ही होगा, क्या सब कुछ वर्क फ्रॉम होम होगा, घर पे बैठकर ही हम सब कुछ कर पाएंगे या क्या नहीं कर पाएंगे, या इस बार एग्ज़ाम नहीं होंगे, ये र्यूमर भी बहुत ज़्यादा फैलाई जा रही है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सभी सवालों को डिकोड करेंगे आप लोगों के लिए, ताकि जो एक पैनिक की सिचुएशन क्रिएट की जा रही है, पता नहीं क्यों की जा रही है, वो यहाँ पर ख़त्म हो जाए और आप जो एंट्रेंस या मेरिट या फिर किसी भी चीज़ से एडमिशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, delhi university में आना चाहते हैं, तो आपके हम इस सवाल को अच्छे से सॉल्व कर पाएँ। और उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको ऐसी चिंताएं करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। हम बयालीस सौ सब्सक्राइबर की फैमिली होने जा रहे हैं और आप जैसा प्यार बना रहे हैं वैसे ही दिनों दिन रात दुगनी चुगनी हम यहाँ पर ग्रो करते जा रहे हैं और उम्मीद करते हैं हम ऐसे ही फैमिली अपनी बढ़ाती रहें। अब शुरू करते हैं सबसे पहली बात कि इस साल एग्ज़ाम होंगे कि नहीं होंगे। आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप delhi university में प्रिपरेशन कर रहे हैं कि delhi university में आएंगे, चाहे वो Under graduate कोर्स हो, चाहे वो Post graduate कोर्स हो, चाहे आप एंट्रेंस के थ्रू आना चाहते हो, चाहे आप मेरिट के थ्रू आना चाहते हो, मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि delhi university में एडमिशन होंगे ही होंगे। लोग पता नहीं क्यों ऐसी रूमर फैला रहे हैं कि एडमिशन नहीं होंगे इस साल, इस साल एग्ज़ाम नहीं होगा, कोर्ट में केस चल रहा है, ये है वो है फलाना ढिकना, वो सारी बातें आप भूल जाइए। सिर्फ एक चीज़ को याद रखिए कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कहती है वो सच कहती है। इसके बारे में अभी कोई डिसीजन नहीं लिया गया कि कैसे क्या चीज़ें होंगी, क्या फिगर आउट होगा, लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि एग्ज़ाम होगा तो होगा। अगर आप एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो भी होगा, और अगर आप एडमिशन की मेहनत कर रहे हैं तो वो भी होगा। अब यूजुअली हम देखते हैं कि एग्ज़ाम कब होगा, ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। देखिए, पहली बात मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा कि अगर आपको मैं कोई भी यहाँ पर डेट दे देता हूँ कि इस डेट को एग्ज़ाम होगा, तो शायद वो इनजस्टिस होगा और शायद वो गलत होगा कि मैं आपको मिसगाइड कर रहा हूँ, जो हमारा पर्पस कभी से नहीं रहा है। तो हम आपको सिर्फ इतना कहेंगे कि एग्ज़ाम की डेट हम आपको उसी दिन कहेंगे जिस दिन ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी। लेकिन एक टेंटेटिव डेट आप अपने दिमाग में लेकर चल सकते हैं। टेंटेटिव डेट क्या हो सकती है आपके लिए? हर बार देखिए जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स हैं वो UG और PG के जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स हैं, UG, PG, PhD के लिए, सबके लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स जो हैं वो साथ निकलते हैं। अब जब फॉर्म्स साथ निकलते हैं तो आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि हर साल अगर आप देखेंगे तो उससे पहले आपका CLAT हो चुका होता है। जब रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स आते होते हैं, जब CLAT का और वो चल रहा होता है टाइम, बोर्ड एग्जाम्स हो चुके होते हैं आपके। इस साल तो बोर्ड एग्जाम्स भी कुछ अटके हुए हैं।
आपका बोर्ड एग्जाम का रिजल्ट आने वाला होता है, ताकि UG के फॉर्म्स भी आराम से भरे जा सकें और सारी परसेंटेज वगैरह सारी चीज़ें जो है वो फिल करी जा सके। तो ये तीन चार फैक्टर्स हैं जिनसे आपका पता चलता है कि हर बार कि कैसे फॉर्म्स निकलेंगे, किस डेट पर फॉर्म निकलेंगे। कोई कह रहा है कि पहले हम देखते थे कि 2 मार्च की डेट दी गई थी कई वेबसाइट्स पर, वो नहीं हुआ। फिर उन्होंने 2 अप्रैल की डेट दी, वो नहीं हुआ। अब वो 3 अप्रैल के बाद शायद 3 मई के बाद शायद 4 मई की डेट दे दें, शायद वो भी ना हो। लेकिन आप अपने ऊपर भरोसा रखिए कि हाँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी, जब तक मैं पेशेंस रखूँगा और आगे बढ़ूँगा। अगर पेशेंस आप रखेंगे तो शायद कामयाबी भी बहुत जल्दी मिलेगी, लेकिन पेशेंस जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस चीज़ के लिए। सब्र होना चाहिए, सब्र का फल मीठा भी होता है और सब्र का फल काट के भी खाया जा सकता है। लेकिन अगर आप सब्र नहीं रखेंगे तो शायद वो चीज़ें बदल जाएंगी। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि सब कुछ ऑनलाइन ही होगा क्या, देखते हैं। इसके ऊपर मैं आपको सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि delhi university ने सोचा है इस बार जो न्यूज़ में चल रहा है कि नोटिफिकेशन से भी यही लग रहा है और बाकी सब चीज़ों को देखते हुए भी यही लग रहा है कि जो registration process वगैरह है, जो काउंसलिंग वगैरह है, हो सकता है चांसेस हैं कि वो आपके लिए सब कुछ ऑनलाइन प्रोवाइड की जाए, ताकि आप कम से कम आपको घर से बाहर निकलना पड़े और इस दौरान आपको ज़्यादा भागदौड़ नहीं करनी पड़े। तो चांसेस हैं कि ऑनलाइन हो सकती हैं चीज़ें, लेकिन इस पर भी कोई क्लैरिफिकेशन या कोई ऑफिशियली कुछ आया नहीं है अभी। उम्मीद करते हैं कि थोड़े ही दिनों में ऑफिशियली भी इसके ऊपर कुछ आ जाएगा, तब हम आपको बहुत अच्छे से समझा पाएंगे कि क्या चीज़ें हो सकती है, क्या चीज़ें नहीं हो सकती हैं। तो आप यहाँ पर भी चिंता ना कीजिए, वो काम भी हमारा है, हम आपको आएंगे जैसे ही नोटिफिकेशन आएगी, रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ आता है, हम आएंगे इस चैनल पर, लाइव भी आ सकते हैं, वीडियो में भी आएंगे, लेकिन आपको ज़रूर बताएंगे कि क्या-क्या चीज़ें कैसे हो सकती हैं। तो आप subscribe कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप जैसे ही वीडियो आती है आपको नोटिफिकेशन मिले और आप अपना काम, अपना रजिस्ट्रेशन शुरू कर दें। अब अगर रजिस्ट्रेशन की डेट निकलती भी है किसी टाइम पर, तो आप मुझे ये बताइए कि हर बार एक महीना आपको मिलता है तो कम से कम आपको 20 या 25 दिन तो मिलेंगे ही फॉर्म भरने के लिए। 20 या 25 दिन में आप कहीं ना कहीं से अवेयर हो ही जाएंगे और आप फॉर्म भर ही देंगे। तो उस चीज़ की टेंशन मत लीजिए कि मेरा फॉर्म निकल जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ये फालतू के क्वेश्चन सोचने के बजाय अगर आपका एंट्रेंस है तो आप एंट्रेंस की प्रिपरेशन कीजिए, सब कुछ तैयारी अपनी बैठा लीजिए, डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे कर लीजिए, डॉक्यूमेंट्स के लिए भी बाहर मत निकलिएगा, जो घर में हो वही काम करिएगा। और साथ में साथ आपको ये कहता हूँ कि आप प्रीवियस ईयर की नोटिफिकेशन को चेक कर लीजिए, उसमें जो चीज़ें हैं और जो इस साल नोटिफिकेशन निकलेगी उसमें शायद ही किसी चीज़ का अंतर हो और किसी चीज़ का अंतर नहीं होगा। तो उसी हिसाब से थोड़ी बहुत अपनी तैयारी बैठा लीजिए। साथ ही साथ जो EWS के लिए लोग पूछ रहे हैं, ये भी एक बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है कि EWS के लिए क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा। तो EWS के लिए भी चीज़ें बताई जाएंगी। लास्ट ईयर काउंसलिंग के टाइम पे उन्होंने मांगा था सर्टिफिकेट, आपसे भरवाया एप्लीकेशन फॉर्म में था, लेकिन मांगा जो गया था सर्टिफिकेट वो काउंसलिंग के टाइम मांगा गया था। तो उम्मीद करते हैं इस साल भी ऐसा ही होगा। ज़्यादा फालतू की सोच विचार से बचें, ताकि आपका जो टाइम है वो आप प्रोडक्टिविटी में लगा सकें, ना कि ये पैनिक होने में लगाएं। और ना ही रूमर को समझें, ना ही मानें, और सबसे इम्पॉर्टेंट स्प्रेड तो बिल्कुल ना करें। कोई भी ऐसा आर्टिकल मिलता है, कुछ भी ऐसा मिलता है, आज भी मैं देख रहा था न्यूज़ में, तो एबीपी लाइव का एक वेबसाइट के ऊपर दिया हुआ है delhi university फॉर्म्स के रजिस्ट्रेशन की ये, ये ऐसे डिटेल्स होंगी, ये होगा वो होगा, लेकिन जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आती है तब तक आप किसी को मत मानिए। भगवान उतर कर भी एक बार आपको कह दे कि भाई यहाँ पर फॉर्म निकल गए हैं और ऑफिशियली DU की वेबसाइट पर कुछ नहीं है, तो आप मत मानिएगा, कह दीजिएगा भगवान जी क्षमा चाहता हूँ लेकिन यहाँ पर नहीं है कुछ भी। अब इस वीडियो को मैं समझता हूँ कि हमने सारे आंसर आपके क्लियर कर दिए होंगे। पैनिक जो सिचुएशन थी आपके दिमाग में वो भी थोड़ी ठंडी हो गई होगी, उसे ठंडा कीजिए, बर्फ़ लगाइए और आगे बढ़िए, पढ़ाई कीजिए। अब इस वीडियो को यहाँ पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं जल्द ही नई नेक्स्ट वीडियो में। भारत माता की जय, जय हिंद।